हे गाइस, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का इस यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है virendra singh। होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। तो जी हाँ, GATE का एग्जामिनेशन जो कि फरवरी में हुआ था, उस GATE के एग्जामिनेशन का रिजल्ट आ चुका है और कई सारे स्टूडेंट्स जो है क्वालिफाई कर चुके हैं और कुछ लोग क्वालिफाई नहीं भी कर पाए हैं। तो बात कर लेते हैं जिन सभी स्टूडेंट्स ने GATE के एग्जामिनेशन को क्वालिफाई किया है उन सभी लोगों को दिल से, तहे दिल से ढेर सारी शुभकामनाएं। आप सभी लोग ऐसे ही जो है सक्सेस के पाथ पे चलते रहें और जो भी आपकी मंजिल हो वहाँ तक ज़रूर पहुँचें। और साथ में बात कर लेते हैं जो लोग GATE के एग्जामिनेशन को किसी भी वजह से क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं तो उनके पास यहाँ से दो रास्ते हैं, या तो आप इस रास्ते को क्विट करेंगे या तो इस रास्ते पे कंटिन्यू रहेंगे। अगर आप इस रास्ते को क्विट करना चाहते हैं, चाहे वो वजह कोई भी हो सकती है, हो सकता है आप इस फील्ड में नहीं रहना चाहते हो, हो सकता है किसी वजह से इन्फ्लुएंस हुए हो, या हो सकता है बार बार फेल होने की वजह से आप ये फील्ड छोड़ना चाहते हो, तो आपके इसके अलावा और भी कई सारे फील्ड्स हैं जहाँ पे आप teaching, private teachings, coaching institutes, UPSC, civil services और भी बहुत सारे एग्जाम्स में अपना हाथ आजमा सकते हैं। याद रहे कि चाहे कोई भी फील्ड क्यों ना हो, हर फील्ड में मेहनत के बिना आजकल कामयाबी पाना बहुत ही मुश्किल है। तो इसलिए ये ना समझे कि ये फील्ड छोड़ के कहीं और फील्ड में स्विच करेंगे तो वहाँ पे बिना मेहनत के चीज़ें जो है मिल जाएंगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी और अगर फील्ड बहुत नया होगा तो आपको डबल मेहनत करनी पड़ सकती है। तो फील्ड चेंज करना ये आपकी पर्सनल चॉइस हो सकती है। लेकिन अगर आप इसी फील्ड में कंटिन्यू करना चाहते हैं तो आप जो है ज़रूर अपने मिस्टेक्स को आइडेंटिफाई करिएगा, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, अगर मैं आपको बोलूँ कि एक अगर दो तालाब है, एक तालाब में मछलियाँ हैं और एक तालाब में मछलियाँ नहीं हैं, और अगर जिस तालाब में मछलियाँ नहीं हैं उसमें अगर आप जो है चारा डाल के कांटा फेंक के बैठे रहे, तो चाहे दिन भर बैठे रहे, चाहे रात भर बैठे रहे, या चाहे पूरे महीने भर बैठे रहे, कोई मछली फंसने वाली नहीं है, क्योंकि उसमें मछली थी ही नहीं। अगर जिस तालाब में मछली, अगर उसमें कांटा फेंक के बैठेंगे तो ये पॉसिबिलिटी है आज नहीं तो कल मछली फंसेगी, क्योंकि उसमें मछलियां हैं। बेसिक तौर पे अगर कहा जाए तो कभी-कभी हमें अपने इरादों को नहीं बदलना होता, अपने डायरेक्शंस को बदलना होता है। अगर आप किसी रास्ते से चल के मंजिल तक नहीं पहुंच पा रहे तो अपने मंजिल तक पहुंचने के इरादों को मत बदलिए, अपने डायरेक्शंस को बदलिए, अपने रास्तों को बदलिए, ज़रूर आप मंजिल तक पहुंचेंगे। आपकी मंजिल अगर एग्जामिनेशंस है, नेशनल लेवल एग्जामिनेशंस है, चाहे वो GATE हो, CSIR हो या कोई भी अदर एग्जामिनेशंस हो, तो आपको करना क्या है कि आप सबसे पहले अगर ये एग्जाम क्वालिफाई नहीं हुआ जो GATE 2024 का था, तो उस एग्जामिनेशन में जो गलतियां करी वो गलतियां करी क्या, मिस्टेक्स रहे क्या, क्या आपको रिवीजन में गलतियां हुई, क्या आपने पढ़ने में गलतियां करी, क्या आपकी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी ठीक से नहीं थी, क्या आपको समय कम मिला, क्या आप ज़्यादा सोशल मीडिया पे टाइम वेस्ट करते रहे, या क्या आप सिर्फ एक फॉल्स इल्यूजन में थे कि मुझे सब आ रहा है लेकिन आपको कई चीज़ें नहीं आती थी, या क्या आप ओवर कॉन्फिडेंट हो गए, क्या ज़्यादा निगेटिव मार्किंग करी। इन सब वजहों में से कुछ वजहें ज़रूर होंगी कि आपने एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं किया। लिस्ट आउट करिए उन वजहों को और उन पे काम करिए, उन पे एक एक करके काम करिए कि अगर आपने प्रैक्टिस नहीं करी तो प्रैक्टिस करिए, रिकॉलिंग नहीं करी तो रिकॉलिंग करिए, कॉन्सेप्ट क्लैरिटी नहीं है तो 2 से 3 बार पढ़िए, डिटेल में पढ़िए, ढंग से पढ़िए। ये सब चीज़ें करके उन्हें इम्प्रूव करिए, क्योंकि जब तक ये नहीं करेंगे फिर अपकमिंग एग्जामिनेशन में अगर आपकी हरकतें वही रहेंगी और आपका जो है तरीका वही रहेगा तो डेफिनेट सी बात है रिजल्ट भी वैसा ही आएगा। आपको अगर रिजल्ट बदलना है तो तरीके में कुछ ना कुछ बदलाव जरूर लाइए और वो बदलाव ऐसे एब्रप्टली मत लेके आइए। आइडेंटिफाई करिए कि मुझे बदलाव करना कहाँ है। सीधी सी बात है, अगर आप एक चाय पका रहे हैं और चाय जो है वो गलती से नमकीन बन जा रही है तो आपको पता है कि उसमें मिस्टेक हुआ है, नमक डल गया है चीनी की जगह, और नमक की जगह चीनी डाल देंगे तो चाय जो है मीठी हो जाएगी। लेकिन अगर आप चाय नमकीन बन रही है और उसमें जो है चाय पत्ती बढ़ा रहे हैं, गैस बढ़ा रहे हैं, दूध की जगह कुछ और कर रहे हैं, केतली बदल रहे हैं, ये सब चीज़ें करने से चाय मीठी होने वाली नहीं है। एग्जैक्टली प्रिपरेशन के टाइम पे भी यही होता है कि मिस्टेक्स जो वहाँ पे है वहाँ पे आइडेंटिफाई करिए। और बार बार मैं एक चीज़ हमेशा कहता हूँ कि अगर एक कील है, उस कील को अगर दीवार में फिक्स करना है, उसको उल्टे डायरेक्शन में लेके फिक्स करना चाहेंगे तो वो कभी नहीं होगा, चाहे जितना हथौड़े उस पर मार लीजिए, लेकिन सही डायरेक्शन होना ज़रूरी है। मतलब नुकीला वाला हिस्सा, पॉइंटेड हिस्सा वॉल की तरफ हो और जो वाइड हिस्सा है वो आपके हथौड़े साइड में हो, तभी जाके दीवार जो है कील पे प्रॉपरली फिक्स होती है। सो एग्जैक्टली एक कील को दीवार पे फिक्स करने के लिए आपको डायरेक्शन का सही होना बहुत ज़रूरी है। तो आपके स्ट्रेटजी जो आप तैयारी करने के लिए यूज़ कर रहे हो उसका डायरेक्शन का होना सही होना बहुत ज़रूरी है। होप कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी। तो एक बार फिर से मैं आप बता दूं कि जो लोग क्वालिफाई किए हैं उनके लिए कॉन्ग्रेचुलेसन्स, जो लोग नहीं किए हैं अगर डायरेक्शन बदलना चाहते हैं तो बदल लीजिए। मेरा कोई पर्सनल वो नहीं है कि यही फील्ड सबसे बेहतर है, कुछ मत करो, जो ठीक लगता है वो करो भाई। अल्टीमेट लाइफ का एक ही फंडा है, पैसा कमाना है, करियर बनाना है और अपने आप को एक बेहतर जो है लाइफ देनी है, एक बेहतर कंडीशन में जीना है, दैट्स इट। 60-70 साल 80 साल की उम्र है, अच्छे से जियो, चाहे जिस फील्ड में रह के जियो, पैसे कमा के जियो, मस्त होके जियो, ठीक है, वही आपका गोल होना चाहिए। ये करियर वरियर तो एक टेम्परेरी चीज़ है, याद रहे कि ज़िंदगी में करियर है, करियर में ज़िंदगी नहीं है। और अगर जो लोग इस फील्ड में रहना चाहते हैं तो उनके लिए भी बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, आप लोग एक्सप्लोर करिए, आप लोग एग्जाम्स क्रैक करिए, पीएचडी में जाइए या फर्दर जो है टीचिंग वगैरह में आप जा सकते हैं। और जो लोग क्वालिफाई किए हैं उनके भी ढेर सारे सवाल मेरे पास आ रहे थे कि सर क्या कौन सा मेरा इतना स्कोर है, मेरे इतने जो है मार्क्स है, मेरा इतना रैंक है, मुझे कौन सी आईआईटी मिलेगी, क्या नहीं मिलेगा। तो उन स्टूडेंट्स के लिए मैं आपको बता दूं।
कि हर आईआईटी का अपना एक इंडिविजुअल कट ऑफ होता है और वो कट ऑफ रैंक या मार्क्स के बेसिस पे नहीं होता, वो आपके GATE स्कोर के बेसिस पे होता है। जो आपको GATE स्कोर दिया जाता है उसके बेसिस पे आपका जो है कट ऑफ डिसाइड होता है। और कुछ टॉप IITs जैसे आईआईएससी बेंगलुरु, आईआईटी दिल्ली, आईआईटी बॉम्बे, इनका कट ऑफ थोड़ा सा हाई होता है, लेकिन बाकी के जो न्यू IITs हैं उनके कट ऑफ स्कोर्स जो है वो थोड़े कम होते हैं। तो मैं हर एक आईआईटी का कट ऑफ चेक नहीं किया हूँ, लेकिन मैं एक जनरल वे में आपको बता दूँ कि जब इन IITs के वेबसाइट पे विजिट करते रहें, उनके जब भी फॉर्म्स आए तो उनके इंफॉर्मेशन ब्रोशर में जाके अपना कट ऑफ खुद चेक करिएगा। ये जो है मेरे से, क्योंकि मैं हर आईआईटी का कट ऑफ नहीं चेक कर सकता और आपके इंडिविजुअल कट ऑफ को कंपेयर करके आपको नहीं बता सकता। This is your duty and you have to do it. मैं सिर्फ तरीका बता सकता हूँ कि कैसे आपको करना है। अगर आपको आईआईटी दिल्ली में देखना है तो आईआईटी दिल्ली के वेबसाइट पे जाइए, आईआईटी बॉम्बे के वेबसाइट पे जाइए, कानपुर के वेबसाइट पे जाइए, जोधपुर के जाइए और आईआईटी जो है मंडी के वेबसाइट पे जाइए। ये डिपेंड करता है कि आप जो है वो किस वेबसाइट पे जा रहे हैं, किस आईआईटी में आप इंटरेस्टेड है। एक छोटी सजेशन ये दे सकता हूँ कि अगर आपका जो स्कोर है वो 600 के ऊपर है लगभग GATE का स्कोर, तो आप टॉप IITs को प्रेफर करिएगा एक फॉर्म भरने के लिए, और हो इंटरव्यू अच्छा जाएगा तो डेफिनेटली सिलेक्शंस भी होने के चांसेस रहेंगे। अगर आप 600 से जो है 500 के बीच में है तो आप मिडिल IITs को सेलेक्ट कर सकते हैं, और 500 से नीचे या 500-400 के बीच में तो जो न्यू IITs है जैसे आईआईटी गांधीनगर है, आईआईटी मंडी है, और ऐसे IITs जो आईआईटी जोधपुर है, ये सब IITs थोड़े नए बने हुए IITs है, तो इनका कट ऑफ थोड़ा सा कम होता है जो टॉप IITs होते हैं, तो इनमें जो है अप्लाई कर सकते हैं। और याद रहे कि कभी-कभी कई सारे जो है इंस्टीट्यूशंस में बायोटेक्नोलॉजी या लाइफ साइंस फील्ड नहीं होता, biochemical engineering, biomedical engineering, biological sciences, bioinformatics, ये सब फील्ड्स भी होते हैं। और कई IITs में इंटरडिसिप्लिनरी साइंसेस भी होते हैं जहाँ पे मल्टीपल फील्ड्स जो है इंटरडिसिप्लिनरी पढ़ाए जाते हैं, जैसे एनर्जी स्टडीज होता है आईआईटी दिल्ली में एंड सो ऑन। तो आप ऐसे जो है फील्ड या ऐसे जो है स्ट्रीम्स में भी अपने एमटेक या पीएचडी का फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। सो ये रही छोटी सी इन्फॉर्मेशन, और इस इन्फॉर्मेशन के जरिए अगर आपकी कुछ हेल्प हुई हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में हमें पूछ सकते हैं, अगले वीडियो में हम उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Thank you so much for watching this video. Will see you in the next video. Till then bye bye, take care, all the best.